कि है और अब लोग जो लोग अपने अपने सेट-आप चला के बैठे हुए हैं अपनी अपनी जंड़े की नीचे जो कहते हैं कि हमने जंग में जन्नत में जाना है ठीक है तो बाकि तो सारे ही काफिर है उनके वारे क्या था हुआ ही क्या यह एक हैelles आप मेरा समझाओे मेरा से हम पर लाज मेरा सलाओ, यह सम्हार। अतुम सूर आप मेरा स सुनो एक क्या शेमाने स भी समाना मुझे थें, तर्फ्लकु आप इस तरुपाओ करें न आप से क्यों आम शन्हिता किई, उसका है। कुईंसों मुझे बोले रहे हैं मैंने आप से क्वेस्चन ये पूछा आ कि अपनी बता दुकान की क्या प्रोडक्ट की बताओ बदाओ कि तुमने बूला असफो अभी जब हम पूछ रहें कौन सी प्रोडक्ट है तुम बूल तो उसकी बाती नहीं कि अपनी बात रिपीट कर देता हूं मैं अपनी बात रिपीट कर देता हूं कि हर बंदा अपनी अपनी दुकान चमका रहा है यहां में से यहां आप लोगों में से एक मसूफ बोले अपनी प्रोडेक्ट बेच रहे हैं सही है हम लोग यूटूब पे चलाएंगे इनिशाला अच्छा जी मैंने का है कि हर बंदा चमका रहा है उसमें प्रोड़क्ट का सीन ना था ना मैंने बोला चलें आप मेरा यहां पर आने का मकसद है मेरा यहां पे आने का मकसद यह है कि आप कोई बंदा वक्त तक मुस्लमान हो इनी सकता जब तक मिर्जा लांती मिर्जा काद्यानी को लांती जनमी ना समझे प्रोड़क्ट बेच रहे हैं प्रेली कौन सी बेच रहे हैं वाभी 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 कौन सी बेच रहे हैं वा वह उसके बारे में में हमाह बता के डीके मारे नोलिज में इभाह हो नहीं कि भी आप क्या कहना हो रहे हैं Y も A Left Your in a support भी आपक अपके सामने हैं दो बार चना रहे हैं भी इस दर्बार पर जाना दर्बार तो आज के तो नहीं है दर्बार तो हजाए जाना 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 मैं blaming this ब्रेल्वी जैसे कि ब्रेल्वी आप तेंसे फिरका मैं कुं सा ईपशृटक से एक आप की इस और हुआ बाबा जी से मदद माँदाते वह जए औि एक वहते है भी भी आपते है की अगय कि ता लीक करते हुए म competitor मेरी बासूने मिर्जा की साथ Samsung mean we are पॉर्भीक मिसाले बात भी मिसाले सुने दे arts a बात like कॉन ना in बात सुनने पहले फाथ साध जौब ले लेना साध-सा जौव ले ले दिखेंजMartin arm केंपनिक ना झूट बोला आपने थीक है उनके एकावरिन इनकी किताबों के अंदर ये लिखा हुआ है कि वो भी इस्तंदाद के कायल है यह आप जूड़ बंद है आपने उनके ओपर देवबंदियों के ओपर ठीक है ना जी अब आप मुझे बताएं कि किसी बजरुब से मदद मांगना एक मुझे आप पर बास सुनने पहले मेरी पर और धाले है पहले पूरी बास सुनेंगे पिर बात करेंगे आप अच्या। अब मुझे बताएं कि बढ़ें कि अगर को अगर को बंदां किसी जरुबार कर नहीं जाता वहां पर जाके मदद बाइब दर्बारों पर ना जाने वालों को क्या बरेलवी बेवबंदी काफर कहते हैं यह तो एक दूसरे को काफर नहीं कहते हैं यह नुग जाता है जाता है वह सबसे बड़ा लानती है अच्छा यह बाबर एक मिन्ट है आप लोगो बैठे हैं इसलाफ की तबनीक के लिए और आप लोगों को तरीका यह तरीका ही नहीं पता आप लोग बड़े अलम बने बैठे हैं यहां पर अच्छा जवाब ले के फिर आपको जवाब देते हैं ज्यादा चलाक ना बने आपने सवाल की है ना चुप रहें सवाल का जवाब ले करें पिर आपको जवाब के अच्छा जी आप बात करें तो फिर आप बात करें अच्छा जी आप बड़ें तरी कर देजह करें कों से वह बने बिरे लिएольно ने कर लिए चिन काफ़ानος लिए क्छा utडें जियार काफी लोगे मेरे साथ बैटते है बही मैंने आपके काफर कहने से काफर हो जाएगा, तो उसे काफर हो जाएगा, तो आपके कहने से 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 काफर हो जाएगा, तो बही आपके कहने से काफर हो जाएगा आधियों, प्रफंदियों के थोड़े लोग है यार. अलामत कास्मुरानी नाम है मेरे भाई. नाम है, सर्थ करें कास्मुरानी. अगर ये नाम निकला यारना, जो आप यी नाम चNowES प्योता है, ये नाम झूदी अव्हला ले रहे हैं, आपको नाम भी नहीं पता आप छूट बोली जा रहे हैं आप भाई क्या हो गया है क्या हो गया है कास्म नुरानी को जानते हैं आप कुण है कास्म नुरानी नाम नहीं है भाई क्यों आप यहां पे आगे आगे आप मरत दमाग चाट रहे हैं क्यों चाट रहे हैं मरत दमाग बाई एक सिकेंड बाई ये आसर जलानी चुआया ने इससे पूछें कि इसको हमारे उल्मा कराम के लिए जो खिद्मात हमारे इसलाम के लिए वो नसर नहीं आती, वहां पे अंदे हो जाते हो सारे बिलकुल मुझे नदर आती है, बिलकुल जिन के… मुझे आप 7-8 पंदे बैठें, मुझे एक समाल का जवाब दे दो मैं आप लोगों को माल जाओँगा एक समाल का मुझे जवाब देनागा यहार रिखमने। आपको विया में जुर्दका गरें आसिफ भी आप पार जे ना शूबर आता है जिलानी बई आपके शुब राता है, आसिफ ए मिर्दा बई एक मिन ज़रा ठेरिएगा, आसिफ जलानी साफ बात ऐसे हैं, इसके बात खत्म हो जी आसिफ जलानी साफ अपना माइक खोल के बता है, फिरका किसे कहते हैं? फिरका यार किसी भी जो है वो जमाद से तूटके कोई अलग शाफ कोई अलग अपना ही नजरीया लेके बैठ गया हो वो फिरका है? गर्दे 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 जाना आप लोग अपने हैं? कौन सी जमाद से? इसला मिस जऱक है जरू कोई ज्याधा शाखे तो नहीं है जो फिरका यहार मुसलमानों पर अपने हैं? है? मसलमानों से. यार मुसलमानों की फिर्का कहें विर्का कहें है ना उसको हम? इस उसको कहते हैं के ये बंदा जो है ये इसने मुसलमानों का तरीक छूड़ दी है. इस वज़े से ये फिरका है ठीक है अब आप मुझे ये बताएं कि दियोबंदी या एल इदीस या बरेलवी उन्होंने इसलाम के जो बुनियादी एकाइद हैं उन में से या उसूल इदीन है जो उसमें से कौन सी ऐसी चीज़ को उन्होंने छोड़ा है जिसकी वज़ा से आप उनको फिरका अब आप पसी है ना आप लग्याना się को मुस्बूती से थामें रखो और तफरके नहां पड़ो ठीक है सा तो अल्ला की रशी बेसे के लिए क्या ए मुझे बताएं मुझे लग्धी रशी क्या है और किस तरह आपने बताना है ना भी वही तो मैंने आपसे पूछा है, मुसल्मानों ने अल्ला की कौन सी रस्ती को छोड़ा है, उसे वहारा खित है, उसमें से तुमने सारों को मुसल्मान जो है, उससे इसलाम से बाहर निकाल दिया है, यह नहीं सोचा के भी? किस को निकाला है, मैंने तो किसी आलम को कि इसलाम से बाहर नहीं निकाला, किस एक आम लिए? तो आपनी लाइदा लाइदा दुकाने खोली हुई है अब जो बंदियों का ये वला अकीता है मदद लेने का इस्तानत लेने का जैसा अहले सुनवा जमात जो अपने आपको अलादस से मनसूब करते हैं क्या उनका इदा से वही वाला नहीं है जैसा दुबंदियों ने अपनी किताबों में पहले लिखा हुए इस बात का स्वाल का जुआब लें इन आसिब बाइगों को चुकर ये बहुत सारे मोदवाद को खोलना चाहते हैं फिर किसी को किसी बात की समझ नहीं आएगी आप इनसे ये पूछें कि ये किदर लिखा हुआ है कि जो हम इस्तानत का चीता रखते हैं क्या वैसा कीता दियोबनियों का नहीं है ये इत्वाल इंटर्बून के पर अफ़ूर आफिस बेग ओपर ले ले मैं नीशे जारू हूँ अगर है तो मेरे पास एक अश्रफ तफ़की पर ले अभी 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 अपने सुनी है एक मिनट मैं थोड़ी सी लंबी बात हो जाएगी जो आपने बात की है अक्सर ये मिर्जा जेल मी उसके मानने वाले इन चीजों की बड़ी जो है ना वो वावेला करते हैं और हमारे दोसे जो नाक पतन देश दोस हैं वो भी ये बाते अक्सर करते हैं कि इस तानत जो है ना वो मदद लेनी नजायज है अभी मैं आपको एक किताब तफसीर है अश्रफ तफसीर जिल्द अगल इसमें जो शेह लिस्लाम मुफ्ती मुमद तकी उसमानी साब है ना इन परकाफ किस ही जोफ प्लोस हैं कि किस मक्त मीफिकर से तल्ग है वो लिखते हैं स्वाल किया गया कि इया काנस्ताइन से हसर इस्तानत मलूम हुआ है हलांकि काम-काज में लोगों से इस्तानत की जाती है इशाथ फर्माया मुराद ये है कि बिल इस्तकलाल किसी को मुहींट समझ कर स्वाए हुदा के किसी से मदद ना मांगना चाहिए बाकी जो चीजें लोगों के इस्तियार में हैं इन में से मदद लेना जायद है क्योंके वहाँ इनका गेर मस्तकलोना जाहर है सब जानते हैं कि अभी खुदा मजदूर या बेकार कर दे तो वो आपने आपको नहीं बचा सकते इसी तरह सूफिया फयूद बातनी में मशाय अखियाओ अमवात से मुस्तवीद होते हैं और ये कशफ और तजर्बा से थाबत हो गया है कि नफा होता है इसलिए इस नफा का जनन इतकाद रखना जायज है ये तो आप द्योब नहीं लिए ये तो आप नहीं नहीं था ना बात ही ये है ये जो कह रहे हैं कि जो तमाम जितने भी मसालिक हैं उनको ये फिरके कह रहे हैं बही आपको फिर्के की तारीफ की जब नहीं पता तो आपने उठके तो सब के उपर फिर्के का टैग लगा दिया आपने या तो पहले जाएं जाके सिखें जाके पढ़े किसी से जाके के फिर्का किसे कहते हैं फिरका उसे कहते हैं जो इसलाम के बुनियादी अकाय से इनहराफ कर जाए जो सूले दीन में से किसी एक चीज़ का मुनहरिफ हो जाए उसको फिरका कहते हैं जैसे के मुट दिलाते हैं जैसे के एक मिट आमिर वई जैसे के मुझसमा हैं जैसे के कदरिया हैं इसी तरह से और बहुत सारे फिर्के हैं जैसे के शेखव अब्दू कादर जलनी रह्मतुल्ई एलय एलेने अपनी किताब है ने जो गुनिए तो तालिबीं उसके अंदर उन्होंगे बहुत सारे गमरा फिरकों के नाम लिखे है उन्हों यह वो फिरकें हैं जिनों मौतजली है उन्होंने असूल इदीन का इंकार किया असूले दीन का इंकार करके वो इसलام से बाहर निकल गए वो आज हम अठकी उनको कहा दें के ये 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 इसलام के फिरके हैं महाजा ला अस्तेख्विरल्ला और भ Morning वो निकल गए हैं देने इसलام से निकल गए हैं खारिच होगी हैं जैसे कि मिर्दा एंजिनिर कादियनी को कह रहा है मुसल्मानों का फिरका माज़ला अस्तखफिरुल्ला और भई कादियनी उन्हें जब नबी लिस्लाम की खत्म नमूर्ट का इंकार कर दिया तो वो तो मुर्तद हो गए वो और मुर्ताद को आप मुसल्मानों का फिरका कह रहे हैं भाई पहले जाएं, इलम असल करें इलम असल करने के बाद आएं आप फिर आगे आप गुफ्तकू करें ताके लोगों को सुनने वालों को पता चले यारे का साहब इलम बद्द बात कर रहे जब आपको पता ही ना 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 आपको पत पे मिर्दा इंजींई और मिर्दा कादिय नहीं है आपने आगे पीच मेनीद मैंनी अपने वो दूकान लगा लिया आपने यह सुनी शुनी Holy सुनीन यह सूफी बाइ भाइ मिर्दा इंजीनियर जूनियर का ही स्टूडेंट है वह ही तो किनीजिया, अलजेरिया, सुदान, सुमालिया, एजिप्ट, इतने सारे मुसल्मानों के मुमालिक है, इराक, इरान, सौधियर वगारा, वहाँ भी भी बहुत सारे लोगों में थोड़ा बहुत, मता कि उनकी जो बिलीवसं में थोड़ा बहुत फर्क है, लेकिन वो बहुत ही ह बंदी, बरेलवी, स्कूल ओफ थार्ट है, पहले सोचें कि उनके आपस में जो डिफरेंस है, वो किस बात पर आपको समझ जाएगी, कि इसलाम के अंदर कुछ भी उनने नहीं नहीं बदला, बहुत ही हाई लेवल पे जाते हैं, आपको तो भी सिक नहीं पता, भाई तही है मुझे ये बताएं, रशीद आमद गंगोई साथ को कुण जानता है, पत्वा ए रशीदी को अंदर के आपको, देखें मेरे प्यारे भाई आसिफ जलानी साथ, आप यहां पे अभी नाम ले रहे थे, मुलाना रशीद आमद गंगोई रहमत आले का, तो वो आपको, देखे बज़रे हैं, बज़रे हैं, ठीक है, फताव रशीदी आप जिनकी बात कर रहे हैं, अच्छा, देखें, आप इस्तेमाल कर रहे थे एक लफ्रन पाक के अंदर जो आया, वाटसिमू बहबलिल्लाही जमियाउं वला तफर्रकू, देखें मेरे प्यारे भई, आपने आज तक पेश करने लगा हूँ, यह जरूरत इसलिए पेश है, तफसील अर्ज करने की, क्योंकि आपको पता नहीं है, जिसकी वज़ा से आप घलत फहमी के शिकार होकर हर एक को फिरका फिरका कही जा रहे हैं, हर एक को आप फिरका फिरका कही जा रहे हैं, देखें, मैं बन्यादी बाद आपको बताता हूँ कि कुरान पाक ने फिरका परस्ती किसको का है कुरान ने का है ना कि फिरके में ना पढ़ो अब फिरके में ना पढ़ना क्या है वो कैसे फिरका बंदी होगी कि पता चले कि भई फिरका परस्ती नहीं करनी फिरकों में नहीं पढ़ना ठीक है देखो कुरान पाक के अंदर लफ़े फिर्का आया है ठीक है फिर्का ये माज़र चाहता हूँ सुभी साब सिर्फ एक सेकंड माज़र चाहता हूँ आपको मैं बीच में डिसाल्ब कर रहा हूँ आपने माशालला बड़े अच्छे अंदास से गुफ्तबू शूरू किये आप ये आं जब आपको फिर्के का मफ़ूम समझा जाएगा तो फिर्के की जुरूरत क्यूं पड़ी ये सवाली पैदा नहीं होगा ठीक है मेरे पहले बात को मुकमल सुने उसके बाद भी अगर तसली नहो तो फिर सवाल करें ठीक है देखें फिर्का कहते किसको है लोगों की एक जमा जमात है ये जो लफ़े फिर्का है ना ये इस जमात के उपर जो है वो लग सकता है इसको कहा जा सकता है कि ये एक फिर्का है ठीक है पहली बात और दूसरी बात ये है कि कुरान मजीद के अंदर और आहादीस मुबारका के अंदर फिर्का बंदी की शदीद किसम की मुमानत आई हैं और इसके ओपर मुझमत आई हैं और इसके ओपर आप अल्ला अललाई अल्हें अल्हेख वस्वल दॉल्म ने बहुत सरे मकामात पर वाई्ट सुनाई है ठीक है अब ये देखें कि फिरْका बंदी से मुराद क्या है कि कुरान पाग ने के अंदर इख्तिलाफ हो इसको कहते हैं फिरकाबंदी असूल दीन के अंदर इख्तिलाफ करे या अकाइद दीन के अंदर इख्तिलाफ करे ये फिरकाबंदी है अब मिसाल के तोर पर पूरी उम्मत मुस्लिमा का मुसल्मा अकीदा है कि आप ﷺ आखरी नभी है आप ﷺ के बाद कोई नया नभी कियामत तक दुबारा नहीं आएगा ये उम्मत मुस्लिमा का मुत्विका मुसल्मा कुरान और हदीस के साथ ये अकीदा है ठीक है और ये उसूल दीन में से है और अकाइद दीन में से बुनियादी अकीदा है अब जो बंदा इस उसूल दीन से तकराएगा इन अकाइद दीन में से किसी अकीदे से तकराएगा और वो अपने साथ किसी और को भी शामिल कर लेगा उसके साथ और भी शामिल हो जाएंगे तो ये बन्दा फिरका बंदी कर रहा है ठीक है इस मुझूदा दोर के अंदर फिरका बंदी करने वालों में ये मुझूदा दोर से गुजिश्टा दोर और आज के दोर में भी जो कद्यानी चल रहे है ठीक है इन्हों ने दीन के अंदर फिरका बना लिया है जैसे मिसाल के तोर पर पूरी उम्मत मुस्लिमा का ये मुत्विका कीदा है कि भई जिस तरह कुरान मजीद हमारे लिए नस है इसी तरह हदीश भी हमारे लिए नस है जिस तरह कुरान मजीद पर अमल करना तमाम मुस्लमानों के लिए जरूरी है इसी तरह हदीस पर अमल करना भी तमाम मुस्लमानों पर जरूरी है ठीक है अब यहां पर कुछ जो है वो उन्होंने उसूल दीन और अकाइद दीन से तक्रा गए आके उन्होंने कहा कि भई नहीं हम सिर्फ कुरान को मानेंगे हदीस को हम नहीं मानते तो यह एक फिर्का बन गया मेरी बात उमीद है कि आपको समझ में आ रही होगी अब देखें बात को मैं तरह तफसील से आपको समझना चाहरा हूँ यह जो आयत करीमा है सुरह इन्हाम की 156 नमबर आयत है मैं तरह वो तिलावत कर देता हूँ आप में से भी अगर कोई साथी जो है वो 156 निकाल के उसका तरजमा देखना चाहिए तो वो भी देखे आओज बिल्लाही मिन श्शेटानी र्रजीम बिस्मिल्लाही र्रह्मानी र्रहीम अन्तकूलू इन्नमा उन्जिललकिताब अला ताइफतेइन मिन कबलिना वइन कुना अन्दिरासतिहिम लगाफिलून वइन कुना अन्दिरासतिहिम लगाफिलून अब ये जो आयत करीमा हैं इस आयत करीमा के तहट कि अल्लाह तबारक बातला यहाँ पर क्या फर्मा रहे हैं फर्मा रहे हैं कि इस आयत मुबारका के अंदर जो लोग गलत रस्ते पर चल पड़े हैं जो लोग गलत रस्ते पर चल पड़े हैं अल्लाह तबारक बातला जनाब रसूल अल्लाह को फर्मा रहे हैं कि अल्लह का रसूल इन से बरी है ठीक है यानि जो लोग रसूल दीन अकाइद दीन रसूल अल्लह के दीन को छोड़ चुके उन से रसूल अल्लह का कोई वास्ता नहीं है ठीक है अब उन्होंने क्या किया है कि उन्होंने रसूल अल्लह की तारिमात को छोड़ा है ने नहीं चले तो अब आब आब सलिएली और शुर्यी अभी आप अंल शुर्य belief कोई दल्ल रै। ना आप ﷺ का उन से कोई तर्लक है ठीक है? अब देखें अब देखें कि अब दे ने उनको शदीद वईद सुनाई कि इनका मौमला बस अल्ह तबारक बारक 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 के हवाले है वही उनको क्यामत के रोज सजा देगा ठीक है? अब दीन के अंदर तफरका डालना दीन में जो है वो फिरके बनाना इस आयत मुबारका के अंदर मजगूर हुआ है कुरान जो कहता है न वला तफर्रकू कि तफरके ना बनाओ तो इसका जिकर सुरत अनाम की आयत नंबर 156 के अंदर अचो ऑफर बूबार के लाए ने वाज़ तुर बे ब Spencer Alla के बनाए हुए एसूल दीन अकायद दीन से बुर्दानी कर रहे हैं वो फिरके बनाने वाले हैं वो फिरका बनाने वाले हैं अब आ जाते हैं हम आज के जो जिन की तफ़ आप इशारा कर रहे थे, दियुबन बरीलवी अहलِ حदीस भर हिद्व याद रखिए, दियुबन बरीलवी अहलِ حदीस ये तीनों के तीनों इनका जो मरकज है ना जिन से ये दिन ले रहे हैं जिन की तालिमास को ये ले रहे हैं वो अल्ला है और अल्ला का रसूल है और गुरान है जो बंदी हो मरकज अल्ला अल्ला का रसूल गुरान बरिल्वी हो मरकज अल्ला अल्ला का रसूल गुरान एले हतीस हो मरकज अल्ला अल्ला का रसूल अल्ला का गुरान ठीक है अब आप कहींगे जी फिर इनके अंदर इख्तिलाफात क्यों है तो मेरे प्यारे भई इसके लिए जनाब रसूल लाज ने साड़े चोदा सु साल पहले इर्शाद फर्मा दिया था साड़े चोदा सु साल पहले इर्शाद फर्मा दिया था कि फुरुई इखिलाफात के बारे में हजरत इबन अबास रदियल्लाहु ताला अनुह से रिवायत है कि जनाब रसूल लाओ ने फरमाई इखिलाफ उम्मती रह्मतु फुरुई इखिलाफात तो रहेंगे अकाइद के अंदर इखिलाफ नहीं है जो बुनियादी अकाइद है बरेल्वी हों दियोबंदी हो एहले अधिस को अल्ला को एक मानते है कल्मा तीनों का ला इलह इल्ला मुहम्मदु रसूल ला है आप सलिएल्लाहु अलिही वसलम को आखरी नभी मानते है कुरान को भी हुजज़त मानते है आप सलिएल्लाहु अलिही वसलम की तमाम तालिमात के उपर अमल पेरा होने में एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं अगर मिसाल के तोर पर अब एक मसला आपको मैं बताता हूँ जैसे रफाएदेन करना और रफाएदेन ना करना क्या रफाएदेन करना हराम है और रफाएदेन ना करना हराम है यहां पे ना हराम हलाल का मसला ना जायज ना जायज का मसला है यहां पे एक ने रफाएदेन करने को अफजल समझा अला समझा उसने रफाएदेन किया और दूसरे ने रफ़ाई देन ना करने को अफ़ल समझा तो उसने रफ़ाई देन ना किया ठीक है? तो यहां पर तो जो कोशिश हो रही है वो ये कोशिश हो रही है कि मैं ज्यादा से ज्यादा गुर्ण और सुन्नत पर अमल कर लू और जहां अख्तिलाफात की बात आती है फुरूई अख्तिलाफात का हो जाना कोई कुफर इसलाम का मसला नहीं होता यह कोई किसी ने अगर किसी के तर कोई फुरूई अख्तिलाफ कर लिया तो इसके अंदर यह नहीं होगा कि इसने कोई कुफर कर लिया या कुफर इसलाम का मसला बन गया, कुफर इमान का मसला बन गया, ऐसा हर्गिस नहीं है, तो ये एक गलत फेहमी जो है, वह अग्यार की तरफ से, बातिल की तरफ से, उम्मत मुस्लिमा के लोगों के अंदर, जो है, वो डाली गई, कि भई, तुम तो आपस में एक नहीं हो, त तो अपरें दरी तरी अखिलाफात है, तो भई, ऐसी कोई बात नहीं है, जब हमारा अल्ला एक है, हमारा इमान एक है, हमारे सहाबा एक है, एहले बैत है, खुराण एक है, और रसूल अल्रॉ AO को तेमाँ, जो हम सब खत्मِ नबुल आखरी निवार नभी मानते हैं, यही त जब तक गादियानियत को काफिर करार adapter नहीं दिल्वाया गया था उस वकथ तक उम्मत मस्ल्मा के अन्दर इतना ये चीज़ LA मुसल्मानों के अंदर तो इतने फिरके बन चुके मुसलिमान तो आपस में लड़ रहे हैं यूं कर रहे हैं वो कर जो इतना प्रॉपगंडा किया जा रहा उस वक्त नहीं था इतना ज्यादा हाँ इल्मी हद तक था किताबों की हद था लेकिन अवाम नास की जुबानों पर जुबान ज़दे आम नहीं था लेकिन आज गादियानियत की तरफ से इतना प्रॉपगंडा हुआ इतना प्रॉपगंडा हुआ कि इस प्रॉपगंडे का शिकार हमारे कितने ही ज्यादा मुसलिमान भी हो गए और वो भी ये बाते करना शुरू हो गए कि देखो जी दियोबनी ओकालाग है बनिल्मी ओकालाग है और अहले दीसों कालाग है माज़र चाहता हूँ हमारे दम्हान एक हाफ़ज इबराहिम साभ बैठी है नीचे अब हाफ़ज इबराहिम साभ जो है वो माशालला एहले दीस हैं लेकिन उन्हों ने तालीम कहा कहा से असल किया किन मदारस से असल किया वो खुद आके बताएंगे अगर वोपर तस्रीफ ले आते हैं देखे जी अगर हमारा हमारी कुत्ब और हमारे अकाइद अगर इसलाम से मुखालिफ है तो बही हमारे मदारस के अंदर या हमारे जो ब्रेलमियों के जो या एहल दीस हों के जो बच्चे हैं क्या एक दूसरे याफसारब देख सलाम अलेक्म कि अन्हों ने कहा कहा से आपतार मासल की है लिकिन इनका गाले बरने नेट सलू है जी आपसप असलाम आरेकों बारेकृमस्स्राम रभिष्ट लिख इख और । जी जी आफसाब अल्हा का शुकर अल्हम्दोरिल्ला आफसाब ये हमारे साथ एक आएं आसिव चिलानी साथ तो ये कह रहे हैं जी आप लोग फिर्कों में बढ़गी हैं तो आप लोगों ने आप ये अपनी अपनी दुगाने खोल ली हैं इस तरह की गुफ्तु को कर रहे थ जाते हैं गां आप नीचे आए कि या यह जाया करें एक दूसरे को काफर समझें तो क्या हम एक दूसरे के माधार्स में जाके तालीम ह commenting यां एक दूसरे के साथ रिश्टेदारियं करें एक दूसरे को बची ये और एक दूसरे से बिल्कुल नहीं है, हमारे अकाबिरीन भी जो थे ना, वो भी आपस में, जिस तरह आपने बात किया ना, बच्चियों वाली, करते रहे हैं, शेख अहमद लाहुरी साब, उन्होंने अपनी बेटी दी थी, हाला के वो खुद यो बंदी थे, लेकिन उनने अहल अहले हदीस के अपनी बेटी दी थी, इसी तरह काफी सारी मिसाले में आपको अपनी बात बताता हूँ, मैंने हिफज जब शुरू किया था ना, शुरू के चंद सिपारे, तकरिबन 10 से 17 सिपारे मेंने, अहल सुन्ना वल जमाह, हनफी ब्रेलवी, इनके मदरीसे में किये थे, ठीक है, उस फिर्के की डैफिनेशन कर दें, फिर हम आगे फैसला कर सके कि वाकी हम बटे हैं के नहीं बटे, यह फिर्के की डैफिनेशन कर दें तो, जी, आप सब कैसे हैं आप ठीक हैं, सबसे पहले तो मैं सुफी साब के शुरिया दा करूंगा कि उन्हें ने बड़ा टाइम दिया और बड़े अच्छे अंदास से बात की, ठीक है, किसी इंसान को बड़े अच्छे अंदास से बात कर लेना जो हता है, मैं अभी खुद असलमानों में, जिस दिन ये आजा है, अल्ला के नभी का वो तरीका खत्यार कर लें, हम वो तरीका तबलीग तो ये चीजे ना हो, हमसे को क्वेशन पूछता है, तो हम उसको कहता है, ये तो पतनी क्या है, ये तो फ़ला फरके से आ गया है, इस उठाके बाहर फैंको, ठीक अइस अध्लता अपकी है जो मजलसतें वगार उती हैं, या आप लोग कोई अपनी मेहिखिफले करवाते है, या वहाँ पर तमाम अकाते पे जो फिकर हैं, उनके जो ऑल्माई कराम होते चाहिए हैं, और टकारीर कठी करते हैं, क्या उनके अका जैसे हैं, क्या जो है जो फिरके में बागी जो फालो करते हैं लोग जो फालो करते हैं उंके क्या उंके जो अकायद है या जसी टरह वो छीजों को फालो कर रहे है वो क्या त्रीका कारणन का एकी है अगर कोई बंदा मैं खुद बरेली रहा हूँ और मुझसे बेतर बरेली में तो कोई समझ नहीं सकता ठीक है न तो मैं आपको ये बताऊँ कि अगर एक बंदा बेद्यानी में बेख्याली में जो है वो शिर्क कर लेता है तो क्या दिवबंदी और एल-हदीस भी वो शिर्क कर है तो वो अगर बरेली वो मैं फर्ज करें ये ये शिर्क का इजाम लगता है बरेली वो पर तो ये तो एक वाजिया दलील है वाजिया चीज है कि ये लोग आपस में लोगों के अकायद में कितना ज्यादा फर्क है एक गरवा कहता है कि जी जो बज़र्गान दीन है वो जि वो हमारी बाते भी सुन सकते हैं, वो हमारी मदद भी कर सकते हैं, हम उनको मदद के लिए भी बुला सकते हैं, ठीक है, दूसरा कहता है कि जी ऐसा बिल्कुल नहीं है, अल्ला किसी वाकिसी को हम मदद के लिए नहीं बुला सकते हैं, तो ये बेसिक और बन्यादी अकायद हैं, जो शिर्क से बड़ा तो मुझे बता देंगर कोई गुना है तो मुझे बताएं कि शिर्क से बड़ा भी कोई गुना है तो इस सवाले से काइंडी थोड़ा सा जो है ना वो मुझे मैं खुद एक तालबिल हूँ मैं यह नहीं कहा रहा कभी मैं को समझना भी जा है और अपने कंसेप्ट को क्लियर करना है ठीक है वाकी आप लो जो है वो जिस तरह मज़ी समझे लेकर मेरा मकसद जो है ना वो खुद को जो क्वेस्शन जो करने हैं या पूछना है आप से कुछ भी तो वो सीखने के लिए ठीक है जजा कर ला जी जलानी साथ बहुत शुक्रिया आपने सवाल किया और जजा कला ला पुझा खैर दे के आपने हम सब भाईयों का अप्टिशेट किया देखें पहली चीज तो आपने फिरिक्टे की जो डैफिनेशन है वो गलत किये पुरान मर्जीद के अंदर जहां पे ये लफ़ इसके इसके बाद मिनल्लबीन फर्रकू दीनहुम कानुशिया अब ये देखें ये बाब है फर्र का युफर्रिकु तफरीकन इसका मतलब है इन्पिशार पहलाना जो बंदा जमात से निकल कर जमात के खिलाफ इन्तिशार करे न वो फिरका होता है दूसरी चीज आपने कही किया ह हम अपनी मजालिस या महाफिल के अंदर दूसरे मकातिबे फिकर के उलमा को बुलाते हैं या उनके साथ बैठते हैं देखें में बाहिर के लाकों में तो मैं नहीं कह सकता लेकिन अपने जहलम के लाके में हमारे मदरिसे में जब दर्स बुखारी ये तक्मील बुखारी होत ते थे मुलाना अबुबकर साब, जामिया हन्फिया के मुदीर थे वो, मुहतमिम थे, ठीक है, इसी तरह जब उनके मदारिस में सलाना जलसा होता था, तो हमारे जो मदरिसे के मुहतमिम थे न, वो जाया करते थे थे, तो मैं खुद दो तीन मरतमा उनके साथ गया हूँ, ये क क्लिर हो गया, तीसरी बात आप ने कही कि अवलिया अल्ला को कुकारना या ये अकिदा रखना कि अवलिया अल्ला सुनते हैं, देखें इस हवाले से मैं एहले हदीस हूँ, मैं एक बात करता हूँ, आल्ला ताया ने खुर्ण मजीद के अंदर, जिस तरह शहीदों के बारे म हमें शौर नहीं है, वलाकिन ला तेशौरून, कि तुम नहीं जानते, तुम्हें शौर नहीं हैं उसके हवाले से, उसके इलावा मैं आपको बताता हूँ, कि हम जब कबरिस्तान जाते हैं, तो एक दूआ पढ़ते हैं, अस्सलाम आलेकुम या अहल अल्कुबूर, हमें एक दौा शरीयत ने सिखाई है, अब वो सुनते हैं, कैसे सुनते हैं, हम उनके सुनने की नफ़े भी नहीं कर सकते, जिस तरह हम सुनते हैं, हम वो भी नहीं कर सकते हैं, हाँ, अल्ला जैसे, अल्ला की जो शायान शान है, जिस तरह अल्ला चाहते हैं, अल्ला को पता हैं, उनकी بتا دوں اولیاء اللہ کو پہچاننے میں غلطی مت کریے گا یہ جو شوف شوفیہ اس طرح کے بندوں کو ہم آپ بریلویت میں بھی دیکھ رہے ہیں یہ لوگ ان کو اولیاء اللہ نہیں مانتے جو یہ کام کہہ رہے ہیں بریلوی علماء بریلوی علماء اور مفتیانے کرام ان سب پر رد کرتے ہیں یہ بات یاد رکھئے گا اگر کوئی بندہ ڈاکٹر کا سفید کوٹ پہن کر لیبارٹری کوٹ جس کو کہتے ہیں وہ پہن کر اور گلے میں وہ ڈاکٹر والا لگا کے گومنے لگ پڑے لوگ اس کو ڈاکٹر سمجھیں گے لیکن حقیقت میں وہ ڈاکٹر ہوگا نہیں ٹھیک ہے جس طرح ہم ایک فوج کو اس کی یونی فارم سے پہچانتے ہیں نا اس کا یہ مطلب نہیں کہ کوئی بندہ کوئی شخص اولیاء کا لبادہ اوڑ لے اور اندر سے وہ شیطان ہو تو ہم اس کو ولی کہہ دیں ایسا بالکل نہیں ہے ایسا تمام مکاتب فکر کے اندر یہ متفق فیصلہ کہ ایسے بندے کو ولی نہیں کہا جا سکتا اور تمام مکاتب فکر میں آپ کو ایک بات نمائع ضرور ملے گی تھوڑا سا اوپر نیچے ہو سکتا ہے لیکن وہ ولی اس بندے کو کہتے ہیں جو لوگوں کو غلط رستے سے نکال کر اللہ اور اس کے نبی کی محبت ان کے دل میں پیدا کرے ولی اس کو کہتے ہیں اس کو ولی کہا جاتا ہے جو اپنی واز و نصیحت سے نہیں واز و نصیحت سے زیادہ اپنے عمل کے ذریعے لوگوں کو بتائے کہ بھئی سنت یہ ہے جو اپنے اعمال کے ذریعے اللہ کو رازی کر کے بتائے اس کو ولی کہا جاتا ہے باقی دیکھنے ہمارے جو فروعی اختلاف ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم آپس میں جدہ جدہ ہیں یا الگ ہیں اللہ کا فضل ہے میں آپ کو بتاتا ہوں آج سے قریباً دو سال قبل تین سال قبل بلکہ ہمارے مدریسے کے محتمیم پہ ایک کیس ہوا تھا صحابہ اکرام کے حوالے سے شیعوں نے کیا تھا تو ان کو جب رہائی ہوئی تھی اسلامباد سے آئے تھے تو اہلِ حدیث مدریس ہے اہلِ حدیثوں کا بڑا جہلم کے اندر سب سے بڑا مدریس ہے مسلحے پہ کھڑے ہوئے تھے دیوبندی عالم دین اور کھڑے کرنے والے پیچھے سارے کٹھے تھے اس طرح یہ باتیں سوچنا یا یہ کرنا یہ میں سمجھتا ہوں صرف بےوقوفی ہے اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے جب کہ میں آپ کو بتاتا ہوں اہلِ کفر ان کے اصولی اختلاف ہیں وہ اصولی اختلاف ہونے کے باوجود اسلام کے خلاف متحد ہیں ہمارے اگر فروعی اختلاف ہیں ہم متحد ہو رہے ہیں تو ہمیں یہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر اس طرح نہیں کرنا چاہیے میں یہ اپنی رائے پیش کرتا ہوں باقی آپ سب بھائی جو کہیں گے انشاءاللہ بہتر ہوگا جزاک اللہ خیر اور پیارے بھائی نے یہ ایک بات کہی کہ کیا دیوبندی برلوی اہلِ حدیث علماء کیا یہ ایک جگہ پر بیٹھ کر کھانے کھاتے ہیں کیا یہ آپس میں بیٹھتے ہیں یا نہیں بیٹھتے ہیں تو میرے پیارے بھائی وہ زمانہ جو ہے وہ چلا گیا ہے ٹھیک ہے کہ جس وقت یہ اس قسم کی فروع اختلافات کو بھی لے کر جو ہے وہ بہت زیادہ میں آپ بات کر رہا ہوں آپ دو اور دو چار کرتے ہیں میں چونکہ اللہ حضرت کا ماننے والا ہوں کیا آپ برلویوں کو جن کا عقیدہ توحید کا وہی ہے جو قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتے ہیں ان کے بعد کسی نئے نبی کی کئی نئی نبوت کی کا انکار کرتے ہیں قرآن پاک کو اللہ کا آخری کلام سمجھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلِ بائیت تابعین تبہ تابعین آئمہ مجتہدین کی ہم رسپیکٹ کرتے ہیں آپ کے نزدیک ایک دوسرے مسئلک سے آپ کا تعلق ہے میں آپ کے نزدیک مسلمان ہوں یا کافر ہوں بسم اللہ کروں جناب ہنڈر پرسنٹ مسلمان ہیں میرے بھائی ہیں ٹھیک ہے ہنڈر پرسنٹ آپ بھی نہیں سمجھے آصف جلیل صاحب کو بھی سمجھائیں کہ اصل میں ان کو یہی سمجھا رہے ہیں کہ بھائی وہ بڑی آپ دونوں صاحبان نے بڑی اچھے گفت کو کی ہے بھائی فرو میں احتلاف ہے ہمارا سولے دین کے اوپر قائدہ اسلامی کے اوپر کوئی احتلاف نہیں ہے ہم جن بندوں کا احتلاف جن بندوں سے احتلافات کر رہے ہیں ان کا ہمارا فرو کا احتلاف نہیں ہے ان سے ہمارا سولے دین کا احتلاف ہے ایک بندہ آپ نے آپ کو رضول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نیا نبی مانتا ہے کبھی وہ نیا نبی آپ نے آپ کو کہتا ہے کبھی کہتا ہے میں امتی ہوں کبھی کہتا ہے میں نہیں میں امتی نبی ہوں کبھی وہ کچھ کہتا ہے متناقص باتیں لگی ہوئی ہیں اس کو ہم اصول کی بنیاد کے اوپر ہمارے علماء اکرام نے چاہے وہ مکتبائی فکر دوبن سے ہیں مکتبائی فکر بریلی سے ہیں مکتبائی فکر اہلی دیس سے ہیں ان سب نے مل کے اس کے اوپر 1974 میں نہیں اس سے پہلے جب اس کی کتابیں آئیں تھیں سب نے اس کو کافر قرار دے دیا تھا اب جو بندہ بھی اس کے کفر میں شک کرتا ہے یا اس کی پشت پنائی کرتا ہے اس سے بھی ہمارا فرو کا احتلاف نہیں ہے اس سے بھی ہمارا قائد کا احتلاف ہے اصول کا احتلاف ہے اس لئے ہم اس کو اسی کھاتے میں ڈالتے ہیں جس کھاتے میں مرزا غلام قادیانی سینئر ہیں اب شاید ان بھائی کو سمجھ آگئی ہوگا باقی آپ سمجھائیں گے جرالی بھی آپ کو ایک بات سمجھا گیا آسا بھائی مادر چاہتا ہوں میں بیچ میں بول پڑا ہوں میں مادر چاہتا ہوں اب آپ کو ایک بات تو کنفرم ہوگی ہوگی نا کہ بھائی اگر ہم ایک دوسرے کو کافر سمجھتے ہوں تو ہم یہ اب آپ کو میں بتا دیتا ہوں چلیں آپ کا تجسس بھی میں دور کر دیتا ہوں ابراہیم بھائی جو ہیں آفر صاحب یہ اہلِ دیتھ ہیں میں بریلوی ہوں اور یہ آپ کے ساتھ جو سیئے صوفی بھائی بیٹھے ہیں یہ دیوبندی ہیں پہلے میں نے آپ کو نہیں بتا یہ بات تاکہ میں ذرا آپ کو گفتگو کے بعد آپ کو ذرا بتاؤں گے بھائی ہم سب ایک ہے الحمدللہ یہ قادیانیوں میں جو سازش ہے نا یہ اب نہیں چلے گی اور نہ یہ مرزا جونیر جیلمی کی سازش اب چلے گی اب انشاءاللہ ان دونوں فتنوں کے خلاف ہمیں ایک ہے انشاءاللہ اللہ کے فضل ہو کرنے سے جی آسف چھوٹی سی بات میں پھر اس کے بعد اجازت چاہوں گا آسف بھائی ایک بات سننے پھر اس کے بعد میں بھی چلتا ہوں نماز کا ٹائم ہو گیا یہاں پہ شاہ علی اللہ محدد دہلوی رحمت اللہ علی یہ وہ بزرگ ہستی ہیں کہ تمام مکاتب فکر جو ہیں مسلمانوں کے تمام مکاتب فکر یہ شاہ علی اللہ محدد دہلوی رحمت اللہ علی یہ سب کا مرکز ہے بزرگ جو ہیں یہ کیا فرماتے ہیں یہ فرماتے ہیں اس کی وضاعت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جو باتیں یقین لانے کی ہیں اصول دین میں मिनलादीन फर्राकू की तफसीर करते हुए फर्मा रहे हैं जो बातें यकीन लाने की हैं असूल दीन में उन में फर्रक नहीं होना चाहिए उन में फर्रक नहीं होना चाहिए जो के इन तमाम मकातब फिकर में नहीं है असूल में कोई फर्रक नहीं है और जो करने की हैं फरूए दीन, फरूए दीन के अंदर उन में अगर तरीका मुक्तलिफ हो जाए तो बुरा नहीं ये कौन कह रहे हैं? ये वो बदर्ग हस्ती कह रही हैं कि जो इन तीनों के रूहानी बाप है समझ रहे हैं आजिव जिलानी भई? जो बदर्ग रहे हैं जो जो इने बताए रहे ही है जो जो जुख अबरापी रहोंअ innovations में पर जो जा आने थे में चेता हैं और अल्लाह तबारक बाताला ने उनको बहुत कमालात अता फर्माए, बहुत आल्म और अता फर्माया, बहुत मुत्तकी, जोहत और तक्वा में आला मायार और अल्लाह के वली थे, ठीक है, और गालिबन शेख अब्दुकादि जनानी रहमतुला ले हम्बली हैं, हन्फी भी न हैं, मैं सही कहा रहा हूँ, अपना हफिसा, अगर मेरे बिल्गुला हम्बली हैं, शेख अब्दुकादि जलानी रहमतुलाले हम्बली बज़र। हैं, हन्फी भी नई हैं, हम, उनकी ताल्यमात को सुनें, सुनें, हम उनकी ताल्यमात कोूद आख पखिसाह, right बहुत जी, तो इसको तो कोई भी मसलग जो है वो नहीं करता है आप जितने भी यहां पे दर्बार बने हुए हैं जितने भी बरगहें बनी हुई हैं आप इन सब पे चले जाएं मैं आपको दावत देता हूँ आप जाएं बलके आप गे भी यह होंगे जैसे आपने कहा कि मैं पहले बेलवी था आप खड़ी शरीफ चले जाएं आप आरिव वाला जो है वो बाबा फरीद अदीन गंशकर रहमत अल्ला अले उनके दरबार पे चले जाएं हत्ता कि आप जो है वो शहबास खलंदर के दरबार पे चले जाएं जहां पे जो है वो बीदात रुसूमाट हो रही है वहां पर भी माई मैं गया हूँ इस तमाम बड़ी-बड़ी जितनी भी गध़ीया है मैं सब पे गया हूँ रावल पिन्डी में जो इसलमाबाद के करीब गोरॉला शरीफ है मैं भी गया हूं, जो 宇दगाल शरीफ है मैं भी भी गया हुआ हूं आपको वहां मेल गेण गेट के ऑपर जहां मेर इंटरी है उन बजरुमियों की तालीमाद वहां पे चस्पा है अब अगर एक आदमी वहां जाके, उल्ट सीथ काम करता है तो इसके अंदर किसी मसलक का तो तर्लक नहीं ना उन्होंने तो उन बुद्रों की जो तालिमात है वो तो चस्पा कर दी है आप अगर उल्टा सीधा काम कर रहा है तो उसका अपना जाती आमल है इसको किसी फिरके के ओपर डालना और ये कहना कि बैहीं कि तारे फिरके वाले ही ऐसा करते हैं तो भाई ये बिल्कुल नाइनसाफी वाली बात है ऐसा बिल्कुल ऐसा नहीं अच्छा सूफी साम मैं आप यह बड़े चलाक्षे आ रहे हैं आप सब बातों में आके आगे पीछे जा रहे हैं इन्हों मिर्जा जेलमी के कुफरियाद इन से बयान करें मैं एक निन नहीं दस मिन नहीं इनको आप नहीं इनको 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 बहुत करें आप मुझे ये बात बताएं कि जो बन्दा ये बोले के तुबा ना उद्विलत सहाब है कराम आज मेरे पास होते तो मैं उनको मचवरा देता कि यह कैसे किया जाता है आप किया समझतें कि वो बन्दा क्या हाक पर है या घजाब है अच्छे अब अब आप सबको जज़ाए खेर दे और जज़ाए खेर दे सुफियान भाई को जिन्होंने जो है वो खामखाई बुबद पार लिया है मेरे मुझे लेके ठीक है मैं कहता हूँ कि हमारी उकाद ही नहीं है कि हम किसी भी जो है सहाबा के बारे लिए को बखवास करें मैं बताता हूं अजलानी पी देखें सुफिय भाई नियां अ इतने महथवसे आपसे बात की यह हैं यद्दो मैं हम मिर्जा इंजिनिर के मैनने मेरी बाह सुने ना अभी मेरे बारे में बात कर रहे थे मिर्जा साब सहाब ऑज के बारे बात करते तो जी मिर्जा जो शाबा के बारे में गलत पासिंग करता है। सब्सक्राइब करता है। सब्सक्राइब करता है। सब्सक्राइब करता है। मैं आपको कहूँ के मिर्जा इंजिनियर तो वो उसका बड़ा एक मशूर जुमला है के शाई कोई नहीं अगर मेरा वालिद भी किसी भी साबा के ओपर उठाएगा तो मैं तो उसको भी लांती कहूंगा। ठीका ना। हमारी हसियत हमारा मकाम ही नहीं है कि हम साबा के कितार को अपने वालिद साब का नाम लिया ना। और आपने नाम लेके कहा है अगर वो इस तरह की बात करें तो मैं उनके बारे किए कहूंगा। इसी तरह से हम कहते हैं कि मिर्दा इंजिनियर के जो अकायद नजरियात है। कहता है अगर को बन्दा आज अपनी इरम की बन्याद पे किसी सहाब भी को काफर भी कह दे ना तो हम उसको काफर नहीं कहेंगे यह मिर्जा इंजिनिर का बियान मुझूद है अगर आप कहते हैं तो भी सुनवा देते हैं आपको सर मैं मैं वही बात मुझे बात मुझे तब सुनाते मैं मिर्जा के दिफा के लिए बैठा ही और तीक में आप मिर्जासाहिव का नाम ले रहे है मैंने इनको सुना यहाँ कि इनको यह नहीं सुना इनकी अची बाते निया है अपने उछान मेशां अपने लुटि अपने बाइयों से अपने सबसैं कीज़ाना है कि मुझे आपको कुरान की आयत पढ़के सुना रहा है तो उसकी आपको अची बात लगेगी नहीं लगेगी वो चीज वो लम हाओ उसकी जबान से जो लफजदार हो रहे हैं उन लफजों के साथ आपको अच्छी लगेगी ना अपको आसफ भाई जो मिर्जे की दरजनों के असाब से जो फेस्बॉक पर यूट्यूब पर वीडियो पढ़ी है जिसको सीडी आइट नहीं पढ़नी आ थी वो क्या अलमा पर उटके फत्वे लगाता है पिरता और आप कहते हैं उसके अच्छी बात है जियार में कहां गहर हूं भाईए मैंने कहां इसका पहर कार हूं पहर जिसका मैं नहीं कोई दावाई नहीं क्या है जिसका अधर बात सुन्ड़ें है आपको वह बताने लगा था किया जो खवारिज थे ना वो कुरान की जीव आलेकमस्सलाम खावारी जी दुर्ते ना वो कुरान की आयते पढ़ के ही साभा कराम को कहते थे कि ये काफर है मुश्र कैंगी ठीक है रही हम चाहिए जी सुफी बई जी सुफी बई जी जाइक लाइ जी सुफी बई भो शुपी है मैं हसन बई मैं अपनी ताइम मेरे पस बहुत शार्ट है मैं दसके निकलना था तो मैं अभी आप लोगों की जो है ना वो उत्तबू सुन रहा था खास करके सूफी साहिब की और या लाश भाही ने भी क्वेश्चन कर दिया ठीक है आप लोगों के माइन में चीज थी कि मैं शायद मिर्जा को दिफा करने क के लिए मिर्जा का दिफा करने के लिए नहीं है मेरा जो हमेशा से ही एक गिला राय बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं आप अगर उनको ना माने तो एक अलग है हमारे मैं अपनी अपनी खामियों की बात कर रहा हूं हमारे इसलाम देखे मैं इसको उन करता हूं जितने भी जि भाकि जो अमारी हैं बाकी सभी नहीं सकता। कि जी वो ठीक है, मुसलमानों की जमाते हैं, लेकिन उनके अंदर जो इखतलाफात हैं, जो बन्यादी चीजें हैं, वो आप सब के सामने हैं, उससे तो कोई इनकार नहीं कर सकता ना, वो भाग तो नहीं सकता, अभी सूफी साहब एक बात कर रहे थे, मैं चाहूंगा कि कल भी आप लोगों के अगर इस टाइम आप बैठें तो आप लोगों उसके पास आऊँ, मुझे एक क्वेशन का जवाब ये चाहिए था, कि सूफी साहब कह रहे थे कि ये हर जगा पे हर दर्बार पे जो है, वो दर्बार बाले ओर नहीं करते हैं, जो वहां पे बिदात हो रही ह कि नीचे ना doe आगा हैं, लेकि झालने पिश्टांतों के लोगो हैं करें अगर नहीं अगर कोई यी एक साथी जगह तो दूदी से मेरबन ही का मत बहुत जारहां, कि ये जारहां है , मैं आप इसे प्रसमार के प्लदी उनगारा हु आपकरे हैं कि की शप्राएम्हाब enthusiasts के मेरे कुछ गैस ही समझे, इन्वाइट मैं नहीं किया अगा, जी जी, तो अभी 20 मिन दूपर हो गया, उनके मैसेज आ रहे थे, तो मैं बात मजा आ रहा था गुफ्तुगू में, तो मैं आप लोगों के साथ बात में तरह मगन हो गया, टाइम का पता नहीं चला, अभी उनके म बड़े भी हैं, मुझे आप लोगों का शायद में मुझे से काम मेज भी हूँ, मुझे से ज्यादा भी हूँ, मुझे सारी चीज़ें, मुफ्तिसाफ भी आगे हैं, माशाएलला हमें खुद इन से समझने की जरूवत है, मैं तो इनको कुछ नहीं कह सकता, तो ये बड़े ह भी हिए, जो बन्दा त्בलीग कर रहा है, या जो बन्दा इसलाम की जो है वो खदमत के लिए बैठा हुआ है, जो लोगों की इसलाख के लिए बैठा हूए, उसको चाहिए एक अपनी टून जो है न, वो उस टून में उस लहज्जे में वो रवया रखें जो नभी एक्रम बात को बात करके ही जो है वहाल किया जा सकता है, बगैर बात के तो कोई मस्ला नहीं होता, तो इन्शालला काफी अच्छी गुफटगू रही आप लोगों के साथ, अच्छा टाइम गुज़रा मेरा, तो बहुत शुक्रिया काल इन्शालला अगर मैं कोशिश बल्के जरूर क करूँगा, आप बैठते कितने बज़े हैं हासन भई?